नमस्कार दोस्तों, आज हम यहाँ आपको online electricity payment Uttarakhand board, जो Uttarakhand स्टेट का ऑनलाइन बिजली बिल कैसे पे करते हैं, यहाँ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो पूरा वीडियो को देखना ताकि आप पूरी प्रोसेस समझ सको। तो दोस्तों, गूगल पे जाके, क्रोम पे जाके आपको online electricity bill payment Uttarakhand ऐसे लिखना है। तो ये पहले आपके ऊपर जो फर्स्ट साइट आएगी, मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ, Uttarakhand power corporation limited, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। साइट ओपन होने के बाद आपको क्विक, क्विक बिल पेमेंट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पेमेंट क्लिक करने के बाद to, to pay online bill, तो यहाँ आपको कनेक्शन नंबर या अकाउंट नंबर जो आपके बिल होता है, आपका बिल के ऊपर जो मीटर कनेक्शन नंबर या अकाउंट नंबर होता है वो आपको यहाँ डाल देना है, लिखना है। फिर बाद में आपको जो कैप्चा होता है वो कैप्चा आपको यहाँ इनपुट कर देना है, डाल लिख देना है। इसके बाद सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद ये देखो आपको यहाँ your outstanding bill due amount 561 ऐसे दिखा रहा है, ठीक है। Your last payment made 5 June was 756 ऐसे करके दिखा रहा है, ठीक है। तो आपका अभी का बिल आया है 561 रुपीज़। यहाँ आपको लास्ट पेमेंट जो लास्ट मतलब मई मंथ का जितना था सात सौ छप्पन रुपये ये यहाँ आपने पे कर दिया है, ये यहाँ दिखा रहा है आपको, ठीक है। तो ये आपने जो नंबर इनपुट किया है वो करेक्ट किया है कि नहीं, गलत तो नहीं किया है। इसके लिए आपका जो मीटर जिनके नाम पे है, आप अगर रेंट पे रहते हो तो ओनर का नाम या खुद का है तो आपका खुद का नाम यहाँ नेम वेरीफाई करिए। ये आ गया है विवेकानंद, विवेकानंद पांडे जी। बिल डेट है जून मंथ का 16 जून 2023 का, ठीक है। ड्यू डेट आ रहा है और सर्विस नंबर यहाँ आता है और सबसे मेन है ये अकाउंट नंबर, ठीक है।
और अकाउंट नंबर और ये आपका सर्विस नंबर, ये दोनों इम्पोर्टेंट है। थर्ड नेम है आपका और तीसरा होता है नेम। तो ये तीन चीज़ें आपको वेरीफाई करना है कि गलती से मैं आपका मतलब बिल तो पे नहीं कर रहा हूँ दूसरे का, या दूसरा गल, दूसरे का पे तो नहीं हो रहा है मेरे से। और अमाउंट नंबर फोर्थ होता है कि आपका जो बिल है, आपके पास बिल आता है, चाहे तो मैं आपको उसको फ़ोटो भेज आपको यहाँ दिखा देता हूँ कि उस बिल पे जो अमाउंट है वही अमाउंट आपको यहाँ आया है कि नहीं, वही एक बार वेरीफाई करना होता है। तो हमारा बिल पे करना है फाइव सिक्स वन, पाँच सौ इकसठ रुपीज़, जो कि जून मंथ का है। तो आपको यहाँ ये सब हमने वेरीफाई कर दिया, हमको लास्ट पेमेंट करना है पाँच सौ इकसठ रुपीज़। तो यहाँ आपको पे बिल ऑनलाइन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ फिर आपको ऑप्शंस है अलग-अलग, नेट बैंकिंग है, ऐसे अलग-अलग ऑप्शंस आ रहे हैं, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है नेट बैंकिंग पे, और फिर आ, आगे पे नाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ आपको मोबाइल नंबर पूछेगा, तो मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस लिख देना है। यहाँ मैंने ईमेल और मोबाइल आईडी पुट किया है। फिर आगे आपको पे बिल पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ आप गूगल पे, फ़ोन पे या कार्ड से, नेट बैंकिंग से, इतने सारे आपके पास ऑप्शन है, इस पे किसी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं गूगल पे से करूँगा। यहाँ देखो आपको गूगल पे का पिन एंटर करने के बाद ये अमाउंट आ रहा है, तो ये अमाउंट आपको पे कर देना है और पासवर्ड डाल देना है, तो आपका पेमेंट हो जाएगा। तो ये यहाँ हमारा गूगल पे यूज़ करके पेमेंट हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना Uttarakhand कॉरपोरेशन बिजली बिल, Uttarakhand का बिजली बिल आप ऑनलाइन के माध्यम से पे कर सकते हैं। तो ये यहाँ देखो payment successfully submitted, your receipt number ये आ गया। और आपको अगर रिसिप्ट भी चेक करनी है तो आप यहाँ क्लिक करके यहाँ आपको फिर से वही जो कैप्चा आ रहा है वो कैप्चा इनपुट करना पड़ेगा। तो ये हमने पाँच सौ इकसठ रुपीज़ पे कर दिए है। अगर चाहे तो आप डाउनलोड और प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, जिससे आपको आपका खुद का बिजली बिल, अपने परिवार का बिजली बिल, अपने दोस्तों का, अपने फैमिली मेम्बर का बिजली बिल भरने में हेल्प होगी, सहायता होगी, मदद होगी। तो thanks for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।